हेलो सास्रीकाल आदाव नमस्ते वेल्कम बैक टू मैं चैनल पॉलिमेथ एग्रू सुलीशन सर्वीस जैसा कि आप देख रहे हैं स्पाउन लैब में खड़ा हूं मेरी अपनी स्पाउन लैब है खैसा कंनल आपके साथ हैं मार्केट में कंसी डिजी या तो मैं एक पहस्त बात आपसे बताना चाहता हूं यह नहीं कि हम स्पाउन बना रहे हैं अगर हम स्पाउन देखें स्पाउन में हम वीड यूज्ज परता हैं और जब हम बाज़रा और घ्यों यूज्जी करते है और इसमें सिर्फ स्टार्च लविंग फंगस ही अटेक करती है दो तरीके कि आपको फंगस में इसमें वीट में इंफेक्शन मिलती है एक तो बिल्कुल येलो मोल्ड और एक ब्लैक मोल्ड जो येलो मोल्ड है वो बेसिकली हम उसे अश्परजिलस स्पीशियस पोलते हैं और जो आपका ब्लैक मोल्ड है वो आपका राइजबस स्पीशियस है इन दोनों की खासियत है ये कंपोस्ट में जाके डैड हो जाते हैं एक्टिव नहीं रहते हैं इनका एफ्ट्म हो जाता है क्योंकि ये सेलुलोज हमें मिलती है ना क स्टार्ट लविंग फंगस है ना कि सेलुलोज दूसरा जो आने के चांसे रहते हैं डिजीज आपके स्पॉन से वो सिर्फ बैक्टिरियल इंफेक्शन होती है बट अगर आपका बैक्टियल इंफेक्शन आपके स्पॉन में है तो आपके स्पॉन में से स्मेल आएगी तो को यूज करने की ज़रूरत नहीं है वह स्पॉन आपको रिलेटेड कोई अगर डिजीज है वह आपके स्पॉन में ही नजर आजाएगी उस बैग को आप मत यूज कीजिए बहुत सारे लोग कहते हैं भी स्पॉन से अलीव ग्रीन मोल्ड आ गया है जी स्पॉन से आपको ट्रा रिगोडरमा आता है और स्पॉन से किसी तरीकि की कोई भी भी विमारी नहीं आतीra कारण यह है किसाफीं हम प्रूस करते हैं वह एत लिज्वारा हमारी लैब में रहता है 12 दिन का उसका ग्रूध पिरेड है उस ग्रूध में वह कोई भी इंफेक्शन अगर आएगी तो शो कर देगा अगर वह इंफेक्शन यहाईएगे पर आपके बैग में ही शो हो जाएगी आपके वहां तक नहीं पहुंचेगी ग्रोइंग रूम तक नहीं पहुंचेगी इसलिए बेफिकर रही है spawn related कोई भी problem आपके mushroom industry में नहीं आपको मिलेगी content अच्छा लगे like subscribe कीजिए